इन सर्दियों में अभी तक मैंने mix veg नहीं बनाया है और ये मेरे हस्बैंड की बहुत ज़्यादा फेवरेट सब्ज़ी है। अब मैंने सोचा कि अगर मैंने इसे नहीं बनाया तो अगली सर्दी आने तक मुझे रोज़ ताने सुनने को मिलेंगे, तो it's better कि इसे बना लिया जाए। चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो सबसे पहले देखिए, इसमें तीन स्टेप होते हैं इस सब्ज़ी में। तो सबसे पहले हम सब्जियों को फ्राई करेंगे। दो चम्मच मैंने यहाँ पर तेल डाला है और इसमें मैं डाल रही हूँ गोभी। थोड़ी सी गोभी मैंने ले ली है, करीब आधा कप मैंने बीन्स का लिया है, एक मैंने गाजर छोटी-छोटी काट कर ले ली है, आधा कप मटर ले लिए हैं, एक प्याज को मोटा-मोटा काट कर उसकी परतें अलग करके ली है और एक शिमला मिर्ची को मोटा-मोटा काट कर ले लिया है। ये सारी सब्जियां आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन्हें पाँच से सात मिनट के लिए बढ़िया से फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना। पाँच सात मिनट में मटर, बीन्स, गाजर तो पक जाएंगे, लेकिन जो गोभी है वो फिफ्टी परसेंट ही पकेगी पाँच सात मिनट में, क्योंकि गोभी पकती नहीं है, तो चलेगा फिफ्टी परसेंट पक जाए इतना चल जाएगा गोभी। बाकी सारी सब्जियां जो हैं वो अच्छे से पक जाएंगी। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें निकाल देंगे बाहर अलग से किसी बोल में और रख देंगे इसे साइड में। अब आता है हमारा सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में दो चम्मच हम तेल के डालेंगे और फिर डालेंगे खड़े मसाले। तो एक चम्मच ज़ीरा, दो सूखी लाल मिर्चें, एक काली इलायची, एक तेज़पत्ता, दो मैंने लौंग लिए हैं, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का लिया है, तीन से चार काली मिर्च के दाने ले लिए हैं। इन्हें कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। फ्लेम जो है वो हम मीडियम पर रखेंगे। जैसे ये हो जाएगा, इसमें मैं दो प्याज डाल रही हूँ। प्याज को एकदम मोटा-मोटा रफली ही काटा है, कोई बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मर्जी मोटा-मोटा काट लीजिए। प्याज को हमें हल्का सुनहरा होने तक पकाना है, तो इसमें तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। प्याज जो है वो हल्के सुनहरे हो जाएंगे। इसके बाद मैं इसमें मोटी कटी हुई हरी मिर्चें डाल दूंगी। दो हरी मिर्चें मैंने डाल दी हैं। अदरक और लहसुन को मैंने कूट कर लिया है, आप मोटा-मोटा काट कर भी ले सकते हैं। तीन से चार कलियां लहसुन की हैं, एक इंच अदरक का ले लिया है। इसे भी लगातार चलाएंगे और एक मिनट तक करीब-करीब हम इसे पका लेंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे टमाटर। तो दो टमाटर लिए हैं और टमाटरों को भी मैंने ऐसे मोटा-मोटा ही काट कर ले लिया है। आठ से दस काजू लिए हैं जिन्हें मैंने गर्म पानी में भिगो दिया था, पानी अलग कर दिया है। काजू से रिचनेस आ जाएगी सब्जी में। काजू ना डालना चाहें तो आप मगज के बीज भी डाल सकते हैं भिगोकर। टमाटरों को सॉफ्ट होने तक पकाना है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं टमाटर काफ़ी अच्छे से मैश हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें अलग से किसी प्लेट या बोल में निकाल देंगे और इस पूरे मिक्सचर को हम ठंडा होने देंगे। तो जब ये पूरा मिक्सचर ठंडा हो जाएगा, इसे निकाल देंगे हम ब्लेंडिंग जार में।
और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, इसमें से तेज़पत्ता, काली वाली इलायची और दालचीनी ये मैंने अलग कर दिया है, उसे हम नहीं पीसेंगे। तो इसको पीस कर इसका स्मूथ पेस्ट बना देंगे और साइड में रख देंगे। अब आता है हमारा तीसरा स्टेप, जिसमें एक चम्मच मैंने तेल का लिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें बटर भी डाला है। एक प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ और इसे बढ़िया तरीके से हम ब्राउन करेंगे। फ्लेम को हमने मीडियम पर ही रखा हुआ है। जैसे ही प्याज ब्राउन हो जाएगा, दो हरी मिर्चें मैंने इस तरीके से लंबी लंबी काट कर ले ली है। अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल दी है। तीन से चार लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक मैंने दोबारा से लिया है और इसे बहुत अच्छे से हम पकाएंगे। बढ़िया से एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे मसाले। तो एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच किचन किंग मसाला डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब मसाला जो है वो मुझे थोड़ा थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, तो इस पॉइंट पर मैं दो से तीन चम्मच पानी के डालूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। इसे मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए मसालों को पकाएंगे। मसाले जो हैं वो जल्दी पककर तैयार हो जाते हैं। इसके बाद एक टमाटर डाल देंगे बारीक कटा हुआ, साथ ही नमक डाल देंगे। नमक मैंने आधा अभी डाला है, आधा बाद में डालेंगे और थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालकर इसे मिक्स करेंगे। इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ, लगभग एक चौथाई कप पानी मैंने और डाला है ताकि जो हमारा मसाला है वो जले ना, बढ़िया से पककर तैयार हो जाए। तो तेल अलग होने तक हम इस मसाले को पकाएंगे। तो आप चाहें तो बीच-बीच में चलाकर पका सकते हैं या इस तरीके से लगातार चलाकर भी पका सकते हैं। तो तेल जो है वो अलग हो गया है। अब जो सब्जियां हमने फ्राई करके रखी थी सबसे पहले वो डालेंगे और उसे मसाले के साथ में मिक्स करेंगे ताकि ये जो मसाला हमने बनाया है वो सब्जियों के ऊपर भी अच्छे से लग जाए और जब हम इस सब्ज़ी को खाएं तो मसाला हमें फीका फीका ना लगे, यानी कि सब्ज़ी जो है वो फीकी फीकी ना लगे। तो इस तरीके से हमने इसे मिक्स कर दिया है। सिर्फ मिक्स करना है, पकाना नहीं है। उसके बाद जो हमने प्याज टमाटर का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। साथ ही थोड़ा सा पानी मैंने जार में लेकर वो भी इसी में ही डाल दिया है। अब इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स करेंगे। सब्ज़ी जैसी आप मिक्स करेंगे ना वैसी आपको खुशबू आने लग जाएगी। बहुत बढ़िया ये सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। बहुत रिच सब्ज़ी है, कोई गेस्ट भी आने वाले हो तो आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे नमक। थोड़ा पहले डाला था, थोड़ा अभी डाल रहे हैं। साथ ही पनीर के आठ से दस मैं क्यूब्स डाल रही हूँ। आप चाहें तो पनीर को थोड़ा सा फ्राई करके भी डाल सकते हैं, वरना ये ऐसे भी अच्छा ही लगता है।
मिक्स कर देंगे इसे बहुत अच्छे से। अब इसके बाद में हमें इसे पकाना है, तो फ्लेम को एकदम हम लो पर करेंगे, ढककर 10 मिनट के लिए हम इसे एकदम लो फ्लेम पर पकने देते हैं। 10 मिनट के बाद आप देखेंगे सब्ज़ी जो है हमारी वो ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है। तो एक बार और इसे हम मिक्स कर देते हैं। अगर आप चाहें तो ढकने से पहले अगर आपको लगता है कि सब्ज़ी जो है वो गाढ़ी है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालकर भी इसे पका सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम, एक चौथाई कप मैंने डाल दी है, आधा चम्मच इसमें गरम मसाले का डाल दिया है और थोड़ी सी धनिया पत्ती डालकर हम इसे मिक्स करेंगे। क्रीम डालने के बाद एक मिनट के लिए हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और फ्लेम याद रखिएगा हमने लो पर ही रखा हुआ है अभी भी। अब देखिए हमने इसे मिक्स कर दिया है। इसके बाद हम इसमें पनीर को ग्रेट करके डालेंगे। ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और टेस्ट तो खैर इसका कुछ ऐसा ख़ास नहीं आता, बट दिखने में अच्छा लगता है। तो ये हमने डाल दिया है। लास्ट में भुनी हुई कसूरी मेथी भी हमने डाल दी है। तो लीजिए, बहुत ही बढ़िया mix veg sabzi बनकर तैयार है। कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।